गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों, आज मैं आपको हिंदी व्याकरण में पाठ तेरह शब्द भंडार पढ़ाने जा रही हूँ। तो बच्चों, हमारा चैप्टर है शब्द भंडार। तो शब्द भंडार में हम क्या क्या पढ़ेंगे बच्चों? शब्द भंडार में पढ़ेंगे हम पर्यायवाची शब्द, ठीक है, विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, भिन्नार्थी शब्द, ठीक है, ये सब हम पढ़ेंगे शब्द भंडार में। तो मैं आज आपको सबसे पहले पर्यायवाची शब्द पढ़ाने जा रही हूँ, ठीक है। तो पर्यायवाची शब्द क्या होता है बच्चों? पर्यायवाची किसे कहते हैं? देखिए, मैंने कहा आज बारिश बहुत तेज हो रही है, ठीक है। आपने मुझे कहा हाँ आज वर्षा बहुत तेज हो रही है, ठीक है। तो हमने बारिश के लिए दो शब्दों का प्रयोग किया, बरसा, बारिश और वर्षा, ठीक है, बरसात भी कहते हैं हम इसको। तो हमने इसके, इसको अलग अलग शब्दों में बोला, लेकिन बच्चों उसका जो अर्थ वो एक ही है, है ना। बारिश और वर्षा एक ही चीज़ होती है, अर्थ उसका एक ही होता है, ठीक है। तो इसी, इसी को कहते हैं हम पर्यायवाची शब्द। समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को पर्यायवाची और समानार्थक शब्द कहते हैं, ठीक है। शब्द एक, नाम अनेक, परंतु उनका जो अर्थ है वो एक ही होता है। अब जैसे आपके कक्षा में आप कोई कहता है कि यह मेरा मित्र है, कोई कहेगा कि यह मेरा दोस्त है, है ना, कोई कहता है यह मेरा सखा है। तो नाम तो एक है, ठीक है, मतलब नाम कई लिए उसके, लेकिन जो उसका अर्थ है वो एक ही होता है। तो इसे हम कहते हैं पर्यायवाची शब्द। समझ आ गया आपको? तो इसी प्रकार जैसे माँ के अलग-अलग नाम है, जननी, दात्री और माता, ठीक है। इसी प्रकार गणेश के अलग-अलग नाम हैं, विनायक, गणपति, गजानन और लंबोदर। इसको हम अलग-अलग नाम से पुकारते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं बच्चों, ठीक है। आपको मैं वह पर्यायवाची शब्द पढ़कर सुनाती हूँ, ठीक है। अब देखिए, ईश्वर, ईश्वर को हम क्या कहते हैं? नारायण, दीनबंधु, भगवान, जगदीश, प्रभु, परमेश्वर। अब कोई ईश्वर को कहता है हे भगवान, है ना, कोई कहता है हे प्रभु, कोई हे परमेश्वर, लेकिन जो उनका अर्थ है वो एक ही है, ठीक है। हनुमान, हनुमान को कपीश, पवनसुत, केसरी नंदन, महावीर, ठीक है बच्चों। चंद्रमा, चांद, सोम, राकेश, निशाकर, मयंक, शशि। सूरज को सूर्य, रवि, दिनकर, प्रभाकर, भानु, दिनकर, ठीक है बच्चों। पुष्प को फूल, कुसुम, सुम, सुमन, पुहुष, प्रसून, सार।
प्रकाश को रोशनी, ज्योति, उजाला, चमक, प्रभा। नदी को सरी, सरिता, सजला, आपगा, तरंगिनी। धनुष को चाप, कमान, धनु, सरासन, कोदंड। इंद्र को देवेश, देवेंद्र, सुराज, सुरेश, देवराज, शुक्र। ठीक है बच्चों, समझ आया आपको? आसमान को कहते हैं हम आकाश, गगन, नभ, अंबर, व्योम, अंतरिक्ष। आग को कहते हैं अग्नि, पावक, ज्वाला, अनल, दहन। अतिथि को अभ्यागत, आगंतुक, मेहमान, पाहुना। अंग को अंश, शाखा, शरीर का कोई अवयव, ठीक है। अपेक्षा को इच्छा, आशा, आवश्यकता। आनंद, हर्ष, खुशी, प्रसन्नता, उल्लास, आमोद, उमंग। आँख को नयन, नेत्र, लोचन, चक्षु, दृग, अक्षी। हाथी को कहते हैं बच्चों हम, हाथी का पर्यायवाची है गज, हस्ती, गजेंद्र, गुजर। ठीक है बच्चों, तो ये थे हमारे पर्यायवाची शब्द। तो पर्यायवाची शब्द की क्या परिभाषा है? समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को पर्यायवाची या समानार्थक शब्द कहते हैं। ठीक है, शब्द एक, नाम अनेक, ठीक है, परंतु जो उनका अर्थ है वो वही होता है, ठीक है, समान होता है। तो समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को पर्यायवाची और समानार्थक शब्द कहते हैं। तो ये तो था हमारा बच्चों पर्यायवाची शब्द, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे विलोम शब्द। विलोम शब्द किसे कहते हैं? तो विलोम शब्द, विलोम शब्द क्या होते हैं बच्चों? विलोम का मतलब होता है बच्चों उल्टा, विपरीत, किसी भी शब्द का उल्टा होना, ठीक है, उल्टा शब्द होना। जैसे उठना, उठना का उल्टा क्या होगा? बैठना। सोना, जागना, ठीक है। तो जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का ज्ञान कराते हैं उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। विलोम का दूसरा नाम विपरीतार्थक भी है, ठीक है। तो जो शब्द क्या होता है बच्चों, किसी शब्द का ठीक उल्टा अर्थ बताते हैं तो उसे हम विलोम शब्द कहते हैं। ठीक है बच्चों, समझ आया आपको? उसे विपरीतार्थक भी कहते हैं। जैसे देखिए, खरा खोटा, ठीक है, पूरब पश्चिम, कठोर मृदु। कठोर मतलब होता है कठोर, हार्ड, मृदु मतलब होता है बच्चों मुलायम। एकता अनेकता, एक अनेक, अंदर बाहर। ठीक है बच्चों, समझ आया आपको? अब देखिए, यहाँ पर कुछ विलोम शब्द दिए गए हैं, ठीक है, मैं आपको उनको पढ़ के बताती हूँ। अंधकार, प्रकाश। अंधेरा क्या होता है? अं, सॉरी, अंधकार मतलब अंधेरा, प्रकाश मतलब उजाला, ठीक है। अनाथ, सनाथ। अनाथ किसको कहते हैं बच्चों? अनाथ वो होता है जिसके माँ बाप नहीं होते, ठीक है। सनाथ मतलब जिसके माँ बाप होते हैं। अनुज, अग्रज। अनुज होता है छोटा भाई, छोटे भाई को बोलते हैं हम अनुज। अग्रज होता है बड़ा भाई, ठीक है। तो छोटे भाई के लिए हम क्या प्रयोग करते हैं? अनुज, और बड़े भाई के लिए अग्रज। अमीर, गरीब, आग, पानी, आवश्यक, अनावश्यक, आदान प्रदान। आदान मतलब, ठीक है, आदान प्रदान, ठीक है, लेन देन होता है जैसे किसी को, ठीक है। आयात, निर्यात, आस्था, अनास्था। आस्था क्या होती है बच्चों? किसी पे आस्था रखना, जैसे भगवान पे आस्था रखते हैं हम, उसकी पूजा करते हैं, ठीक है। अनास्था मतलब किसी के प्रति ये विश्वास ना रखना, ठीक है। उचित, अनुचित, उत्तर, दक्षिण। ये उत्तर बच्चों हमारी दिशा वाला उत्तर है, ठीक है। इसको वो प्रश्न उत्तर वाला उत्तर मत समझिएगा, ये उत्तर है, उत्तर दिशा होगी दक्षिण, ठीक है। समझ आ गया आपको? उत्तर ऊपर हो गया ना, दक्षिण नीचे हो गया, पूरब, ठीक है, पूरब हो, पूरब हो गया और पश्चिम हो गया, ठीक है। उदय, अस्त, उपकार, अपकार, ठीक है। उष्ण, शीत। उष्ण मतलब होता है गर्म, शीत मतलब ठंडा, ठीक है। ऐच्छिक, अनैच्छिक। अच्छा, ऐच्छिक मतलब इच्छा से, अनैच्छिक बिना इच्छा के। कठोर, मृदु, कीर्ति, अपकीर्ति, कृतज्ञ, कृतघ्न। कृतज्ञ होता है किसी का आभारी होना, ठीक है। खरा, खोटा, गर्मी, सर्दी, गृहस्थ, संन्यासी, ठीक है। चर, अचर, जड़, चेतन, अंधेरा, उजाला, अधिक, न्यून, न्यून कम होता है, अनुराग, विराग, अपव्यय, मितव्यय, अर्थ, अनर्थ, आर्य, अनार्य, आदर, निरादर, आय, व्यय, आस्तिक, नास्तिक, उग्र, शांत, ठीक है। उत्कर्ष, अपकर्ष, उत्थान, पतन, उन्नति, अवनति, उपस्थित, अनुपस्थित, एक, अनेक, कड़वा, मीठा, कायर, वीर, क्रिया, प्रतिक्रिया, खंडन, मंडन, ठीक है।
गमन, आगमन, गुप्त, प्रकट, चंचल, स्थिर, छली, निश्चल। ठीक है बच्चों, तो ये आपके विलोम शब्द थे। ठीक है, तो विलोम शब्द किसे कहते हैं? किसी शब्द का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। ठीक है, अब हम करेंगे वाक्यांश के लिए एक शब्द। ठीक है बच्चों, क्या करेंगे? वाक्यांश के लिए एक शब्द। अब वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होता है? देखिए, जैसे किसी वाक्य को बोला हमने, ठीक है, और उसका उत्तर हमने एक छोटे से उसमें दिया, ठीक है, शब्द में एक शीर्षक उसका छोटे से उसमें दे दिया। जैसे दया करने वाला, मैं बोलूँगी उसको हम बोलते हैं एकदम से दयालु, ठीक है, बहुत धनवान, धनी, है ना, पैसों, अधिक पैसों वाला तो क्या होता है? धनी, है ना। अब जैसे आप ही बोल देते हैं हम, ये तो बहुत पढ़ने वाला है, तो हम इसको शॉर्ट में क्या नाम दे देते हैं बच्चों? पढ़ाकू, कितना पढ़ाकू है ये, है ना। तो पढ़ाकू किसको बोलते हैं? जो ज़्यादा पढ़ता है। तो उसका एक हमने छोटा सा शीर्षक ले लिया ना, उसको नाम दे दिया, तो इसी को कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। ठीक है, तो वह उचित एवं संक्षेप शब्द जो वाक्यांश तथा अनेक शब्दों के लिए एक शीर्षक का कार्य करता है। ठीक है, वाक्यांश के लिए एक शब्द कहलाता है। शीर्षक पता है ना, उसको नाम देना, उसको उचित नाम देना, ठीक है, उस, उसके लिए तो उसे कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। उदाहरण के लिए दया करने वाला दयालु, तो जैसे जो दया करने वाला होता है उसको हम क्या कहते हैं? दयालु कहते हैं। ठीक है, तो हमने उसको शॉर्ट में बोल देते हैं ना, हम ऐसे तो नहीं कहते ना, जैसे कोई व्यक्ति मिलेगा बच्चों आपको, है ना, कोई भी हम अगर किसी को बोलना हो तो हम उसको ये तो नहीं कहते ना कि है कितना दया करने वाला है, हम उसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं कि यह कितना, वह तो बहुत दयालु है, है ना। अब जैसे आप बोलते हैं, अब आपका मित्र कोई बहुत पढ़ने वाला है, पढ़ाई में बहुत, ठीक है, तो उसको बोलते हो कितना पढ़क्कू है ये, ऐसा तो नहीं है ना, ठीक है, शॉर्ट में नाम दे देते हैं उसको। ठीक है, अब कोई जो बहुत वो होता है, क्या बोलते हैं उसको, पढ़ने वाला होता, वो क्या बोलते, सॉरी बच्चों, क्या बोलेंगे उसको, जिसके पास बहुत पैसा होता है, है ना, तो उसको बोलते हैं कितना धनी व्यक्ति है ये, धनवान। ठीक है, तो ऐसे हम उनको क्या करते हैं, नाम दे देते हैं एक। ठीक है, अब जैसे एक बार बोलते हैं, एक बार मास में, ए, महीने में एक बार होने वाला के लिए हम क्या प्रयोग करते हैं, मासिक। वर्ष में एक बार होने वाले के लिए हम करते हैं वार्षिक। ठीक है, अब जैसे बोलते हैं ये, ये केवल, अब गाय, गाय है, बकरी है बच्चों, ये हमारे कौन से उसमें आती है, शाकाहारी बोलते हैं ना कि सिर्फ ये घास फूस खाती हैं। ठीक है, तो, तो इनको हमने क्या नाम दे रखा है, शाकाहारी, है ना, ऐसे एक उचित शीर्षक दे रखा है इनको, तो इसे ही हम कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। ठीक है बच्चों, अब कुछ शब्द हैं जो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगी। यहाँ देखिए, जो करने योग्य ना हो, अकरणीय। ठीक है, जो करने योग्य नहीं होता कोई काम।
जिसकी कल्पना ना की जा सके, अकल्पनीय, ठीक है। जिसकी गिनती सबसे पहले पहले हो, अगण्य अग्रण्य, ठीक है। गिनती मतलब जिसको सबसे पहले गिना जा सके, गिनती सबसे पहले हो। जो अपना प्रभाव दिखाने में ना चूके, अचूक, ठीक है। अपना इम्प्रेशन जमाने में ना चूके किसी उसको, अचूक, ठीक है। जिसे जीता ना जा सके, जिसे जीता नहीं जा सकता, जिसे हम जीत नहीं सकते, ठीक है, अजय। समझ आ गया बच्चों आपको? बड़ा चढ़ाकर की गई उक्ति, अतिशोक्ति मतलब किसी की भी बड़ा चढ़ाकर प्रशंसा कर देना, ठीक है, अतिशोक्ति। जिसका दमन ना किया जा सके, अदम्य, नाश ना किया जा सके। जिसका आदि ना हो, आरंभ मतलब अनादि, ठीक है। जिसकी उपमा ना दी जा सके, अनुपम, ठीक है। पीछे चलने वाला, अनुगामी, जो पढ़ा ना गया हो, अपठित। जिसे पराजित ना किया जा सके, जिसे मतलब हराया ना जा सके, अपराजय। अनावश्यक खर्च करने वाला, अपव्ययी, ठीक है, जो अनावश्यक खर्च करता है। कम खर्च करने वाला, अल्पव्ययी, ठीक है, जो कम खर्च करता है। बुराई के लिए प्रसिद्ध, कुख्यात, ठीक है, जो बुराई के लिए प्रसिद्ध होता है, कुख्यात, ठीक है, फेमस बोलते हैं इसको बच्चों इंग्लिश में, कुख्यात, ठीक है, प्रसिद्ध। जो अच्छे कुल से संबंधित हो, कुलीन, ठीक है। जल में रहने वाला, जलचर। जिसमें जानने की इच्छा हो, जिज्ञासु, ठीक है, जिसमें जानने की इच्छा होती है, जिज्ञासु। जिसको भेदना कठिन हो, दुर्भेद्य, ठीक है। जिसे करना कठिन हो, दुष्कर। जिसका नया उदय हुआ हो, ठीक है, नवोदित। दस वर्षों का समूह, दशक, गोद लिया हुआ, दत्तक, ठीक है। गोद, किसी को गोद लेना तो हम उसको क्या कहते हैं, दत्तक कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये है आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द, ठीक है बच्चों। तो इसे आपने याद करने हैं। अब देखिए ये वर्कशीट है बच्चों। आजकल फिफ्थ बी आपकी अटेंडेंस बहुत डाउन जा रही है, ठीक है। ए और सी की भी बहुत कम है वैसे, पर बी आपकी तो बहुत डाउन जा रही है। तो आप लोग अपनी अटेंडेंस पे अपना वर्क डेली सबमिट कीजिए, ठीक है बच्चों। और आपको जूम ऐप पे जो ऑनलाइन क्लास चल रही है, अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो आप उसमें आराम से पूछ सकते हैं, और सभी अपने सभी बच्चे उस क्लास को अटेंड ज़रूर करेंगे, ठीक है बच्चों। अब देखिए ये जो वर्कशीट है ये आपको पता है, ये वाली वर्कशीट आप सबमिट नहीं करते हैं, ठीक है। तो शब्द भंडार में पहले मैंने आपको पर्यायवाची शब्द करवाए हैं, उसके उसकी परिभाषा लिखी है, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ शब्द लिख कर दिए हैं, पर्यायवाची शब्द। उसके बाद विलोम शब्द हैं, उसकी परिभाषा है, ठीक है। फिर वाक्यांश के लिए एक शब्द है, ठीक है, तो उसकी परिभाषा है जो मैंने अभी आपको समझा दी है, जो वह उचित एवं संक्षेप शब्द जो वाक्यांश अथवा अनेक शब्दों के लिए एक शीर्षक का काम करता है, ठीक है। तो ये वाक्यांश के लिए शब्द है। अब यहाँ पे है बच्चों अभ्यास कार्य, ठीक है। अब इस अभ्यास कार्य को आपने कैसे करना है, रंगीन शब्दों में विलोम शब्दों द्वारा रिक्त स्थान भरिए, ठीक है। अब देखिए, लक्ष्मण अनुज थे और राम क्या आएगा, अभी मैंने क्या बताया आपको, अनुज का विलोम शब्द क्या होता है, अग्रज, ठीक है। लक्ष्मण क्या थे, अनुज थे, लक्ष्मण छोटे थे और जो राम है वो अग्रज मतलब बड़े भाई थे, ठीक है। डैश के अनुसार व्यय करना चाहिए, तो किसके अनुसार आएगा बच्चों, आय। आय मतलब अपना जो हम हमारे इनकम का साधन होता है ना, तो उसके अनुसार हमें खर्च करना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, वीर बनो डैश नहीं, तो वीर का क्या होता है, कायर। वीर बनो कायर नहीं, ठीक है। हमें बड़ों का हमेशा आदर करना चाहिए, क्या आएगा, निरादर नहीं, ठीक है, तो निरादर नहीं। समझ आ गया आपको। लक्ष्मण अनुज थे, राम अग्रज। डैश के अनुसार व्यय करनी चाहिए, आय के अनुसार व्यय करना चाहिए। वीर बनो कायर नहीं, हमें बड़ों का हमेशा आदर करना चाहिए, निरादर नहीं, ठीक है। तो ये आपके विलोम शब्द थे। अब देखिए बच्चों, नीचे दिए गए चित्रों के नाम लिखकर उनके दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। अब ये क्या है बच्चों, पहले आप इसका नाम लिखेंगे, मैं आपको एक बता देती हूँ आपने कैसे करना है। सूरज, ठीक है। तो सूरज को हम क्या बोलते हैं बच्चों, दिनकर, सूर्य, ठीक है। तो आपने ऐसे इनके नाम लिखने हैं। ये क्या है, घर, ठीक है, घर है ना, तो घर को हम क्या कहते हैं, गृह, निकेतन, सदन, ठीक है। मैं आपको बता रही हूँ, पेड़, वृक्ष, तरु, तरवर, ठीक है, चांद, चंद्रमा, शशि, मयंक, ठीक है बच्चों। तो ये इनके नाम हैं। पहले आप इनके नाम लिखेंगे। सूरज का मैंने लिख दिया, ऐसे आप इसको लिखेंगे घर, ठीक है, घर का लिखेंगे आप। उसके बाद आप लिखेंगे पेड़, पेड़ का लिखेंगे, उसके बाद आप लिखेंगे चाँद। ठीक है बच्चों, समझ आ गया आपको? अब देखिए, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। तो जो आपको ये शब्द दिए गए हैं ना, इस पे आपने टिक मारना है कि कौन कौन सा सही है। तो जो साग सब्जियां खाता हो, ठीक है, तो साग सब्जी मतलब बच्चों जो केवल साग सब्जी खाता है और कुछ नहीं खाता, तो उसको हम कहेंगे शाकाहारी। ठीक है बच्चों, जो थोड़ा जानता हो, सर्वज्ञ होता है बच्चों सब कुछ जानने वाला, अज्ञ कुछ नहीं होता, अल्पज्ञ। ठीक है, तो क्या होता है ये? अल्पज्ञ, तो अल्पज्ञ पे लगाएंगे। जो साथ पढ़ता हो, तो सहपाठी, मित्र और शिष्य नहीं। जो मित्र तो सखा को बोलते हैं, दोस्त को बोलते हैं, ठीक है, शिष्य विद्यार्थी को बोलते हैं, तो साथ पढ़ने वाला कौन होता है हमारा? सहपाठी। ठीक है बच्चों, समझ आ गया आपको अपना अभ्यास कार्य। ठीक है, तो आपने इसको बड़े ध्यान से करना है। समझ आ गया आपको? जो ये आपके चित्र देखकर हैं, पहले आप उसका नाम लिखेंगे चित्र का, उसके बाद उसके पर्यायवाची शब्द लिखेंगे दो दो। ठीक है, और अपना काम बिल्कुल आप साफ राइटिंग में लिखेंगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।